नमस्कार दोस्तों, एसर चैनल में आपका स्वागत है। एलोविरा एक छोटा सा पोधा है, जो स्वास्ते के लिए बहुती गुनकारी होता है। एलोविरा में कई विटामिन और खनीज सामिल होते हैं, जो सरीर को स्वस्त रखने के लिए बहुत महत्पूर होते हैं। एलोविरा हमारे सरीर के लिए कैसे लापकारी सिध होता है, इस वीडियो में विस्तार से बताएंगे। तो आईए शुरू करते हैं। एक कप महंदी पाउडर में तीन चमच एलोविरा जैल मिलाकर बालो में सैंपू की तरह लगाएं और एक घंटे बाद बालो को अच्छे से दोलें। ऐसा महिने में एक बार करने से बालो के जहनने की समस्य काफी हद तक दूर हो जाती है। जिन लोगों के बालो में डैंटरफ की सिकायत हो उन्हें तीन चमच एलोविरा जैल में थोड़ा सा पिसा हुआ का पूर मिक्स करके बालो की जड़ों में लगाएं और आदे घंटे बाद गुनगुने पानी से सिर को धो लें। यह परक्रिया सप्ता में दो बार जरूर कर करें इससे धीरे धीरे डैंटरफ की सिकायत दूर हो जाएगी। दो चमच एलोविरा जैल को आदा कप दही में मिलाकर बालों में सैंपू की तरह लगाएं और बीस मिनट बाद सिर को पानी से धो लें। ऐसा महिने में दो बार करें। एलोविरा जैल को फेस पैक की तरह लगाने से ड्राय तवचा, जुर्या, मुहा से, चेहरे के दाग, धब्बे जासी समस्याओं से आरा मिलता है और तवचा में निखार भी आता है। एक चमच पीसी हुई अहलदी को एक चमच एलोविरा के साथ मिलाकर घाव पर लगाएं और यदि किसी को फोड़े फुनसी हो जाएं तो इस मिश्रन को फोड़े फुनसी पर रखकर पट्टी से बान दिया जाए तो बहुत फायदेमंद रहता है। रेजर की जलन और खुजली को दूर करने के लिए एक चमच एलोविरा जल में थोड़ा सा ठंडा पानी मिलाकर चेहरे की मसाज करें। यह जलन और खुजली से बहुत रहत देता है। एलुविरा जूस का रोज सेवन करने से सरीर में से विशाक्त पदात निकल जाते हैं और डाइजेशन भी अच्छा रहता है इससे पेट की चर्वी कम होती है और मोटापा भी दूर हो जाता है एक चमच एलुविरा जैल को एक गिलास करम पानी में गोल कर पीने से पेट में गैस की समस्चे दूर हो जाती है एलुविरा हमारे सरीर में वाई ट्रक्ट सेल्स की ताकत को बढ़ाता है और इसमें मोजूद एंटी ओक्सिडेंट बढ़ती उम्र के असर को रोकता है यह हानिकारक फिरी रेडिकल से लड़कर विमारियों से भी बचाता है एलुविरे का जूस पीने से इसमें मोजूद बिटा सिस्ट्रोल ब्लड कोलोस्ट्रोल को कम करता है जिससे दिल की विमारी से बचाव होता है रोज सुबे खाली पेट एक चमच एरुला चेल का सेवन करने से यूरीन इंफेक्शन और जलन में फायदा होता है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें शेयर करें और नए वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बैल आइकन पर क्लिक करें कर दो आपक्षा करें बाहन को कुझ आपको करें भी बैल आपको यही वीडियो करें